तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजेश और स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। तो आज हम बात करेंगे Kharsiya ब्लॉक के बारे में। अगर क्षेत्रफल की बात करें तो ये 514 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। अगर जनसंख्या की बात करें तो करीब डेढ़ लाख की यहाँ जनसंख्या रहती है। यहाँ लोग छत्तीस हज़ार के आसपास परिवार रहते हैं। तो अब बात करते हैं Kharsiya ब्लॉक के 10 सबसे बड़े गांव के बारे में। तो दसवें नंबर पे आता है बर्रा, जहाँ करीब बाईस सौ उनचास लोग रहते हैं। ये पहाड़ों के पास बसा हुआ है। जोबी, कुर्रू, नगोई, पतरापाली इसके नज़दीकी गांव हैं। तो नौवें नंबर पे आता है कुनकुनी, जहाँ करीब बाईस सौ अट्ठावन लोग रहते हैं। ये रायगढ़ और Kharsiya मार्ग पर स्थित है और इसके एक तरफ मांड नदी और दूसरी तरफ Kharsiya है। तो आठवें नंबर पे आता है ठूसे केला, जहाँ करीब तेईस सौ इकतीस लोग रहते हैं। ये Kharsiya से दो किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। आड़ पथरा, बोतलदा, भद्रीपाली, पतरापाली इसके नज़दीकी गांव हैं। तो सातवें नंबर पे आता है तियूर, जहाँ करीब पच्चीस सौ उनतीस लोग रहते हैं। ये हनुमान मंदिर पालगदा घाट के पास स्थित है। अमली टिकरा, भाटा गांव, साजापाली, लोधिया इसके नज़दीकी गांव हैं। तो छठवें नंबर पे आता है जोबी, जहाँ करीब छब्बीस सौ तेईस लोग रहते हैं। ये Kharsiya से उत्तर की तरफ तीन किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। मिनगांव, बर्रा, पतरापाली, नगोई इसके नज़दीकी गांव हैं। तो पाँचवें नंबर पे आता है मदनपुर, जहाँ करीब सत्ताईस सौ चार लोग रहते हैं। ये मांड नदी के पास बसा हुआ है। भेलवाडीही, आड़ पथरा, रानी सागर इसके नज़दीकी गांव हैं। तो चौथे नंबर पे आता है चपले, जहाँ करीब सत्ताईस सौ चौहत्तर लोग रहते हैं। ये Kharsiya रायगढ़ मार्ग पर मांड नदी के किनारे Kharsiya से पूर्व दिशा की ओर दस किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। तो तीसरे नंबर पे आता है बोतलदा, जहाँ करीब उनतीस सौ पाँच लोग रहते हैं। ये झरने, पहाड़ व अपनी खूबसूरती के लिए जाना जाता है। यहाँ अटल रॉक गार्डन, बोतलदा की गुफा और बहुत सारे झरने हैं। तो दूसरे नंबर पे आता है मऊहापाली, जहाँ करीब उनतीस सौ अट्ठासी लोग रहते हैं। इसके आसपास बहुत सारे मंदिर और पहाड़ हैं। कुनकुनी, बेनी पाथर, नावा गांव, आड़ पथरा इसके नज़दीकी गांव हैं। तो पहले नंबर पे आता है तेलीकोट, जहां करीब इकतीस सौ पैंसठ लोग रहते हैं। ये Kharsiya से सटा हुआ है। पतरापाली, तुरेकेला, औरदा, भद्रीपाली इसके नज़दीकी गांव हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो और नीचे कमेंट करो और कहाँ का वीडियो बनाओ, किस ब्लॉक का, किस सिटी का, किस गांव का। आप जहाँ का बोलेंगे मैं ज़रूर कोशिश करूँगा वीडियो बनाने का। तो चलिए यहीं पे वीडियो को ख़त्म करते हैं।